इस इस मुन्मून और यह वाचिंग में और माई चैनल इसका सिंग विट मुन्मून फ्रेंज कोई भी गैजट हो जैसे कीचेनफ की गैजट हो या वीडियो गैजट हो कई प्रकार के गैजट निकले हुए हैं तो जो हमारे उसके नुकसान और फायदे के क्या क्या लक्षन होते हैं या हमें उससे नुकसान मिलते हैं या फायदे मिलते हैं यह देखने होंगे तो सबसे पहले मैं यह आपसे बात करूँगी कि कोई भी चीज, कोई भी गैजट वो फाइदा है या नुकसान है कैसे पता चलेगा अगर आप उसे यूज से ज़ादा यानि कि उसको आप ज़ादा यूज कर रहे हो अपने अती से ज़ादा यूज कर रहे हो तो वह आपके लिए नुकसान और अगर आप उसको लिमिट में यूज कर रहे हो तो आपके लिए फाइदा Suppose that earphone आप देखोगे आप सरख में चलते वे देखोगे घर में देखोगे अक्सर आज के जनरेशन बहुत ज़ादा earphone का इस्तिमाल करते हैं बहुत ज़ादा तो बहुत ज़ादा earphone का इस्तिमाल करना अब समझ रहे हो क्या होने वाला है आज जो earphone से बिमारिया निकल रही है जैसे सरदर्द, हिदय रोक कां का खराब होना तो आप कोई भी चीज का इस्तिमाल अगर ज़ादा करोगे किसी भी चीज अगर हम लोग कोई खाने पीड़े चीज के इस्तिमाला का ज़ादा कर रहे अगर हम लोग लिमिट्स से बाहर ज़ादा यूज करते हैं तो हमारे लिए फायतेमन कभी नहीं हो सकता है वो हमारे लिए नुक्सा नहीं करेगा इसलिए आज मैं तो earphone की बारे में बात कर रही हूँ क्योंकि earphone इतने ज़ादा आज के generation के students बच्चे या कोई भी हो यूज कर रहे हैं गाली चला रहे ही तो earphone तो रोड में जा रहे हैं तो earphone और यहां तक कि झो खत्रों से पता नहीं क्यों खेलते हैं रोड क्रोस कर रहे हैं रोड क्रोस कर रहे हैं यहाले आचमाले जे loud music अगर हमको sound यह प्रणाई देड़ा है हम तो उसी के अंदर ही हो जाएंगे हम उस म्यूजिक के धून में ही पने रहेंगे हमें यह समझ में आगा कि पीछेस को आवाज दे रहा है या नहीं हम रोटरे चल तो रहे हैं लेकिन ध्यान होता है हमारे यहर्फोन में क्या हो रही है कौन सी आपके सेहत के लिए भी नुकसान दाग है आज आपके उम्र कम है कल धीर दर आपके उम्र बढ़ेगी सुनने की सकती कम हो जाएगी आज आप तो सुन पारे हो आज भी आप ध्यान दोगे कुछ पैरंस मेरी बात को सुनियों ध्यान दिजिए कि आज के बच्चों को आप जो भी सुनता है वो एक्चुली उसी मेरा जाता है और माली जी मैं कभी भी एरफोन लेकर कान में कोई भी म्यूजिक सुन रही हूं और सपोज जट आदा घंटा अपने एरफोन को अपने कान में रखी हूं फिर उसके बद हटा देती हूं कंटिनुएसली मुझे एक डिर घंदा लगता वहीं म्यूजिक मेरे कान में बज रही है मुझे लगता कि अभी बज रहा है वो कान तो सोचो आप तो मुझे ऐसा निसमा ज्यादा मुवाइल यूज करना ज्यादा यड़फोन यूज करना पता रही कैसे लोग कर लेते हैं लेकिन बात यह है कि आप कोई भी ग्याजट को किसी भी चीज को ज्यादा इस्तवाल ना करेंगे आपके सेहत के लिए बहुत ज्यादा हानिकारक है यहरफोन का इस्तवाल करना ठीक है करो नो प्रॉब्लम करने से हर चीज हागर कुछ भी डेप्लॉप हो रहा है तो हम यू यूज तो नहीं करेंगे लेकिन उसको ज्यादा मतब लिमिट से बाहर यूज मत किजिए क्यों अपने सेहत को नुकसान में डाल रहे हैं क्यों अपने आपको खत्रे में डाल रहे हैं सिर में दर्थ हो जाएगा भारी पर लगेगा आलस लगेगी और दुस्री बाते हिरे र यादा फूलत जांता जोई हो ज्याँ आज फुल जाएगी वीडिमिक अपने बच्छों को साय्स च्वाइन को मैं यह कहोंगी आप भी अपने बच्छों को सतक करने अपने बोलिये कि तीन गंटे से जादा यरफून आप 14 गंटे में तीन घंटे से वयर्फॉन को यूस्स तीन घंटा युज़ रखो तो प्नियम भी लगड़ में तो लेक नेखिया विवाने ज़्टी तो प्रमा वेकार वीजिए फेम रेट नीव। कि यूज़ नकी अगर के सबलाव है यूज़ पर लेक्रिज बार बलाव पर भी जादा करें तो यूज़ पर बार बहुत हैं तो भी गैजट के इस्तेमाल थोड़ा ध्यान से और सीमा के अंदर यानि लिमिट के अंदर ही यूस करें तो थी आउर से जादा आप उस यहर फोन को यूस ना करें आपके सेहत के लिए और आगे आप और जैसे आगे बढ़ते जाओगे आपकी उम्र बढ़ती जाएगी तो आपको सुनने की सबसे बहुत कान नाग आग सब कुछ तो हमाई लिए बहुत इंपॉर्टन है हमारे बॉड़ी के हट पार्स इंपॉर्टन है बढ़त हम उसको नुकसान में क्यों डाले तो लाइफ आपकी है क्याद आपको रखनी होगी तो अगर आपको मेरी वीडियो य मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब को ने बिलकुल ना बोले थैंक्यो फोर वाचिंग